Hello SPS Astrology lovers, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology. दोस्तों आज हम बात करेंगे black money के बारे में, यानी काले धन के बारे में। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है काला धन। जब काला धन किसी के पास आता है तो बड़े मजे आते हैं, क्योंकि बहुत ही इजी तरीके से आता है और बहुत ज्यादा आता है। अपनी सारी ख्वाहिशें पूरी हो जाती हैं, सारी तमन्नाएं पूरी हो जाती हैं। प्लॉट लो, घर लो, मकान लो, गाड़ी लो, whatever you want to buy you can buy, doesn't matter. तो काला धन जो है वो आता तो बहुत इजी तरीके से है, लेकिन जब काला धन पकड़ा जाता है तब मामला चौपट हो जाता है। काला धन हम किसे कहते हैं? काला धन का मतलब हुआ जो गलत तरीके से आप अर्निंग करते हैं उसको काला धन बोला जाता है। अब आपके birth chart में कौन सा ऐसा योग बनता है जो काले धन के ऊपर आपकी कैड़ी नजर होती है और काला धन सीधा आपके अकाउंट में आता है। कई बार काले धन को हम अपने बैंक अकाउंट में सेव नहीं कर सकते हैं। कई बार हमें काला धन कहीं और छुपाना पड़ता है, किसी और को देना पड़ता है। तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जहां पर आप अपना काला धन इन्वेस्ट भी करते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके birth chart में ऐसा कौन सा योग बनता है जिसके कारण काला धन यानी black money आपके पास आती है और आपका बहुत इंटरेस्ट होता है कि अंडर the table सारे काम कर लो और मजे उड़ाओ। तो चलते हैं lagna chart, moon chart, chalit chart की ओर। और यह है आपका lagna chart, moon chart और chalit chart. तीनों चार्ट में आप इस योग को देख सकते हैं। अगर तीनों में से किसी भी एक चार्ट में ऐसा योग बनता है तो काला धन आपके पास आ सकता है। लेकिन काले धन से दूर रहना। काला धन आएगा तो सही, लेकिन बहुत सारी परेशानियों को भी लेके आएगा। ओके, आपके चार्ट में आपको 11th house और 8th house के लॉर्ड की पोजीशन को देखना है और 11th house और 8th house में कौन-कौन से प्लैनेट्स बैठे हैं उनको भी देखना है। 11th house का लॉर्ड और 8th house का लॉर्ड अगर rahu के साथ प्लेस्ड है तब काला धन आने का योग आपके birth chart में बन जाता है। 11th house में या 8th house में अगर rahu की प्लेसमेंट होती है तब भी काले धन का योग आपके birth chart में बन जाता है। 11th house या 8th house के लॉर्ड के ऊपर अगर rahu का एस्पेक्ट पड़ता है तब भी black money यानी काले धन का योग आपके birth chart में बनता है। eighth house का लॉर्ड अगर SecondHou में हो EleventhHouse का लॉर्ड अगर SecondHou में हो और उसके ऊपर अगर राहु का एस्पेक्ट पड़ जाए तब भी काले धन का योग आपके birth chart में बनता है। SecondHou का लॉर्ड, eighth house का लॉर्ड या 11th house का लॉर्ड, यानी SecondHou का लॉर्ड अगर eighth house के लॉर्ड के साथ है या 11th house के लॉर्ड के साथ है और राहु उसके साथ अगर बैठा हुआ है या राहु का एस्पेक्ट अगर उनके ऊपर पड़ता है तब भी आपके birth chart में काले धन का योग बन सकता है। eighth house या 11th house के लॉर्ड्स अगर फोर्थ हाउस में है, राहु के साथ है, तो काले धन के कारण आप बहुत पैसे वाले बनते हैं। 11th house या eighth house के लॉर्ड अगर टेंथ हाउस में है तो काले धन के कारण आपका स्टेटस बढ़ता है। अगर राहु उसके साथ बैठा हो या राहु का एस्पेक्ट उसके ऊपर पड़ जाए, लेकिन उसके लिए टेंथ हाउस के लॉर्ड की पोजीशन का अच्छा होना भी बहुत जरूरी है। eighth house का लॉर्ड और 11th house का लॉर्ड अगर SecondHou में है और राहु का उसके ऊपर अगर एस्पेक्ट पड़ जाता है या राहु की प्लेसमेंट उसके साथ होती है तो काले धन के कारण आपकी वैल्यू बनती है। तो काला धन बहुत तरीके से आ सकता है और काला धन जब आता है तो इंसान को बड़े मजे आते हैं क्योंकि उसकी सारी ख्वाहिशें पूरी हो जाती हैं, बैंक बैलेंस भर जाता है। लेकिन जब काला धन जाता है तो बहुत सारी चीज़ों को लेके जाता है। तो काले धन से दूरी रखें और राहु को कंट्रोल करें, क्योंकि राहु आपकी भूख है, आपका हंगर है। राहु अगर इनकम के लॉर्ड के साथ बैठेगा तो काले धन को लेके आप बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं, यानी गलत तरीके से आप बहुत ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। और eighth house का संबंध है सीक्रेट सोर्सेज से। eighth house का लॉर्ड 11th house के लॉर्ड के साथ और राहु के साथ अगर प्लेस होता है या राहु का एस्पेक्ट अगर eighth house के लॉर्ड के ऊपर पड़ जाता है तो काले धन से आप बहुत पैसे वाले हो सकते हैं। अब काला धन बचता है कि काला धन नहीं बचता है, आपको अगर इसको समझना है तो उसके लिए आपको ये देखना है कि eighth house का लॉर्ड और 11th house का लॉर्ड, इनकी पोजीशन क्या है। अगर ये अपने एग्जल्टेशन में है, अपने ओन साइन में है, बेनिफिक हाउस में प्लेस्ड है तो काला धन बचता भी है। लेकिन अगर इनकी प्लेसमेंट ठीक नहीं है, अपने डेबिलिटेशन में है, कंबस्ट हो गए हैं, तो काला धन आएगा तो सही, लेकिन बाद में पकड़ा जाएगा। सो गाइज, अगर आपके birth chart में भी कोई ऐसा योग बनता है उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें, तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और गाइज आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.